यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी। तो आज की लेस्बियन स्टोरी होने वाली है एक लड़की की जो कि लेस्बियन है, और ये बात जब ये अपनी मम्मी को बताती है तो इसकी मम्मी अपनी बेटी को खुशी खुशी एक्सेप्ट कर लेती है और साथ ही अपनी बेटी के गर्लफ्रेंड बनवा देती है।
सो
या गाइस, वीडियो एंड तक ज़रूर देखना, ये स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग और रोमांटिक होने वाली है। और स्टोरी शुरू करने से पहले चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, और अगर आप मुझे इंस्टा पे फॉलो करना चाहते हो तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन। आप मेरे सेकेंड चैनल को भी विजिट कर सकते हो, उस पर भी मैं ऐसी ही स्टोरी अपलोड करते रहती हूँ। तो कहानी शुरू करते हैं एक लड़की से जिसका नाम है रघुबंशी। रघुबंशी अभी 23 साल की है और इसने हाल ही में अपनी पढ़ाई ख़त्म की है। जब इसने अपनी पढ़ाई ख़त्म कर ली तो इसने ये डिसाइड किया कि ये अपनी मम्मी को अपने बारे में बताएगी, मतलब कि रघुबंशी एक लेस्बियन है, ये बात ये अपनी मम्मी को बताएगी।
मतलब
हिम्मत करके अपनी मम्मी के पास भी जाती है, लेकिन रघुबंशी रुक जाती है और ख़ुद से कहती है कि पहले मैं अपने पैरों पर खड़ी होंगी, फिर मैं अपनी मम्मी को अपने बारे में बताऊंगी। रघुबंशी अपने मम्मी के पास जाती है और अपनी मम्मी को कहती है कि मम्मी मुझे अब आगे की पढ़ाई नहीं करनी है, मुझे खुद का कारोबार शुरू करना है। उसकी मम्मी कहती है बेटा तेरी खुशी में ही मेरी खुशी है, तू जो करना चाहती है कर, मैं तेरे हमेशा साथ हूँ। अब जैसा कि रघुबंशी को पता था कि इसकी मम्मी हमेशा इसके साथ है, तो इसलिए रघुबंशी पहले एक छोटा सा कारोबार शुरू करती है। और रघुबंशी की नीयत साफ थी, इसने अपनी कड़ी मेहनत से, लगन से अपने मेहनत पे और ध्यान दिया है और देखते ही देखते एक साल के अंदर जो रघुबंशी ने अपना कारोबार शुरू किया था, अब वो कारोबार बहुत ऊंचे लेवल पे पहुंच चुका है। और अब रघुबंशी का कारोबार ऊंचे लेवल पे तो पहुंचा ही, साथ में अब वो अपने पैरों पे खड़ी भी हो चुकी है। अब रघुबंशी को किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है। इसीलिए एक दिन रघुबंशी खुद से ही ये बोलती है कि अब मौका आ चुका है अपनी मम्मी को अपने बारे में बताने का। इसलिए रघुबंशी बहुत हिम्मत करके अपनी मम्मी के पास जाती है। वो जाती है, देखती है कि उसकी मम्मी अभी अखबार पढ़ रही है। अपनी मम्मी के पास जाके उसके पाँव दबाने लगती है। उसकी मम्मी कहती है क्या बात है, जब मैं कहती थी तब तो तू पाँव नहीं दबाती थी, आज बिना कहे दबा रही है, चल बता क्या कहना चाहती है। रघुबंशी की आंखें नम हो जाती हैं और वो कहती है कि मम्मी मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ, मुझे नहीं पता ये सुनने के बाद आप पे क्या बीतेगी, लेकिन मैं घुट घुट के नहीं जी सकती, आर या पार मैं आपको बता देती हूँ। रघुबंशी की मम्मी कहती है घुमा फिरा के क्यों कह रही है, जो कहना है साफ साफ कह दे। तो रघुबंशी बता देती है, वो कहती है कि मम्मी मैं एक लेस्बियन हूँ। ये बात सुन के रघुबंशी की मम्मी थोड़ा कुछ सोचती है और वो अपनी बेटी को गले लगा लेती है। तो रघुबंशी कहती है मम्मी क्या आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ा? तो उसकी मम्मी कहती है कि बेटा मैंने तुझे 9 महीने अपनी कोख में रखा है, तेरे रग रग से वाकिफ़ हूँ, तुझे क्या लगा तू जब बताएगी तभी मुझे पता चलेगा कि तू क्या है? मुझे बहुत पहले से ही पता था कि मेरी बेटी क्या है, वो तो मैं इंतज़ार कर रही थी कि कब तू खुद अपने मुंह से कहेगी, और देख इंतज़ार की घड़ी ख़त्म हो गई, तूने खुद से कह दिया मैं बहुत खुश हूँ, और तू चाहे जो भी हो मुझे कोई लेना देना नहीं, मुझे बस इतना पता है कि तू मेरी बेटी है और तेरी खुशी में ही मेरी खुशी है। अपनी मम्मी के मुंह से ये बोल सुन के रघुबंशी बहुत खुश हो जाती है और इस बार उसकी आंखों में खुशी के आंसू थे। वो अपनी मम्मी से बहुत देर तक गले लगी रहती है। और अब जैसा कि रघुबंशी की मम्मी ने रघुबंशी को खुशी खुशी अपना लिया था, तो अब रघुबंशी को किसी से कोई लेना देना नहीं था, इसे बस अपनी मम्मी की फ़िक्र थी और अपने कारोबार की, बाकी किसी भी तीसरे दूसरे इंसान से इसे कोई लेना देना नहीं था। अब जैसा कि रघुवंशी अपने पैरों पर भी खड़ी हो गई, अपने बारे में मम्मी को भी बता दिया, हर तरह से इसकी लाइफ अच्छे से ही अच्छी ही थी। तो एक दिन जब रघुवंशी अपने कारोबार में बैठी होती है तो वो सोचती है कि मेरे पास तो सब कुछ है, फिर भी एक खालीपन सा क्यों लगता है? क्या मुझे किसी हमसफ़र की ज़रूरत है या मैं अकेले ज़िंदगी काट सकती हूँ? जहाँ पे रघुवंशी बैठी थी वहाँ पे रघुवंशी की मम्मी भी आ जाती है। तो रघुवंशी को ऐसे खामोश देख के उसकी मम्मी कहती क्या हुआ बेटा, ऐसे चुपचाप क्यों बैठी है? तो रघुवंशी कहती नहीं माँ कुछ नहीं। तो रघुवंशी की मम्मी कहती अच्छा अब तू मेरे से छुपाएगी बातें? तो रघुवंशी कहती नहीं माँ, आपसे कैसे मैं कुछ छुपा सकती हूँ, मैं बस ये सोच रही थी कि क्या मुझे किसी हमसफ़र की ज़रूरत है। तो रघुवंशी की मम्मी कहती बेटा ज़िंदगी में सबको हम सफ़र की ज़रूरत होती है, हम आए अकेले हैं, जाना भी अकेले, लेकिन रहना तो किसी के साथ है ही। तो रघुवंशी कहती माँ आप सही कह रहे हो, अकेले तो ज़िंदगी नहीं गुजर पाएगी, लेकिन एक अच्छा हम सफ़र आज के ज़माने में कहाँ मिलता है, ऊपर से एक लेस्बियन, मुझे नहीं लगता कि मुझे कोई मिलेगी। तो रघुवंशी की मम्मी कहती है अरे बेटा ढूंढने से ही तो सब कुछ मिलेगा ना, इतने सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, उन पे किसी को ढूंढ ले, देखना लाखों लाखों लोग एक दूसरे से मिलते हैं, तो तुझे भी कोई मिल ही जाएगी बेटा। तो रघुवंशी कहती है अच्छा ठीक है माँ, मैं देखती हूँ। फिर एक दिन ऐसे ही रघुवंशी जब खाली बैठी थी और उसे अपनी मम्मी की बात याद आती है कि हम सफ़र तो कहीं से भी मिल सकता है, इसीलिए Raghuvanshi social media app use करती है और उसे बहुत सारी लड़कियों की आईडी भी मिलती है। तो उसमें से वो बिना सोचे समझे एक लड़की को मैसेज कर देती है। उस लड़की का नाम Ragini था। रघुवंशी ने बस नाम पढ़ा और ज़्यादा सोचा नहीं और उसे मैसेज लिख दिया हाय। बहुत दिनों तक तो उसका कोई भी मैसेज नहीं आया। रघुवंशी ने ट्राई भी नहीं किया, उसे ऐसा लगता था कि यहाँ पे तो हम सफ़र ढूंढना बहुत मुश्किल है और बस यही सोच के अब तो वो सब चलाना भी बंद कर देती है। और एक बार की बात है जब रघुवंशी अपने घर में थी, अपने मम्मी के पास बैठी थी, बातें कर रही थी, तभी उसे उस लड़की का रिप्लाई आता है। जब रघुवंशी फ़ोन चेक करती है वो देखती है कि उस लड़की का रिप्लाई आया है। उसकी मम्मी भी देख लेती है और उसकी मम्मी कहती है क्या वो बेटा किसका आया है? तो रघुवंशी कहती है नहीं नहीं माँ कोई नहीं, बस मेरी एक दोस्त है, मैं आती हूँ उससे बात करके। रघुवंशी की माँ कहती है हाँ हाँ जा। तो रघुवंशी उधर जाती है और उस लड़की से मैसेज में बात करने लगती है। दोनों एक दूसरे से हाय हेलो करते हैं। वो लड़की जिसका नाम Ragini था वो पूछती है कि आपने मैसेज क्यों किया? रघुवंशी कहती है बस ऐसे ही कर दिया। तो Ragini कहती है अच्छा क्या आप लड़की हो? रघुवंशी कहती है अरे हाँ मैं लड़की हूँ। Ragini कहती है मुझे यकीन नहीं हो रहा, मुझे कॉल करो। तो रघुवंशी उसे तुरंत कॉल कर देती है और अपनी आवाज़ सुनाती है। जब आवाज़ सुनाती है तो Ragini तो उसकी रघुवंशी की आवाज़ सुनती ही रह जाती है और कहती है कि अरे आप तो सच में लड़की ही हो। फिर रघुवंशी कहती है आपको क्या लगा? Ragini कहती है नहीं नहीं कुछ नहीं लगा, वैसे आप करते क्या हो? तो Ragini कहती है कि मैं तो कुछ नहीं करती जी, आप बताओ आप क्या करते हो? Ragini कहती मैं कुछ नहीं कर रही हूँ, लेकिन एक जॉब की तलाश में हूँ, जैसे मिल जाएगा फिर मैं भी कुछ करने लग जाऊँगी। तो रघुवंशी कहती है अच्छा अगर आप चाहो तो मैं आपको काम दिलवा सकती हूँ। तो Ragini कहती है अच्छा कहाँ पे? तो रघुवंशी कहती है कि जी Ragini मेरा खुद का कारोबार है, अगर आप चाहो तो मेरे कारोबार में मेरा हाथ बढ़ा सकते हो। तो Ragini कहती है क्या, अभी तो आपने बोला आप कुछ नहीं करते। रघुवंशी ने बोला कि अरे छोड़ो ना, आप बताओ ना क्या आप मेरे साथ काम करना चाहोगे? तो Ragini कहती हाँ ठीक है, तो कल मैं आ जाती हूँ अपना सब कुछ लेके। तो रघुवंशी उसे कहती अच्छा ठीक है, जो भी आपकी ज़रूरत की चीज़ें हैं उसे कल लेके आ जाना। और ये सुन के Ragini कॉल कट कर देती है और रघुवंशी बहुत खुश थी क्योंकि अब वो Ragini को देखने जो वाली थी। रघुवंशी का मन करता है कि Ragini के बारे में वो अपनी मम्मी को बता दे, लेकिन वो अभी नहीं बताती है। अगला दिन आ जाता है, वो दिन था जब Ragini रघुवंशी से मिलने वाली थी। रघुवंशी तो बहुत खुश थी कि वो Ragini को देखने वाली है, वो तो Ragini का इंतज़ार कर रही थी। और रघुवंशी के इंतज़ार की घड़ी ख़त्म हो जाती, Ragini आ जाती है। और जैसे ही रघुवंशी Ragini को देखती है उसे तो यकीन नहीं होता कि उसके सामने Ragini है। Ragini भी रघुवंशी को देखती है, लेकिन Ragini बिल्कुल भी खुश नहीं लग रही थी क्योंकि ऐसा लग रहा था कि वो बहुत ज़्यादा दुखी हो। रघुवंशी Ragini को देखते हुए कहती है हे हाय, मैं ही हूँ रघुवंशी। तो Ragini कहती है हाँ हाँ मैंने आपको देख लिया था फ़ोटो में। फिर Ragini कहती है कि आपने कहा था कि आप मुझे काम पे लगवाओगे, तो क्या काम है? तो रघुवंशी कहती है हाँ हाँ अंदर तो आओ। और उसे अपने कारोबार के अंदर लेके जाती है और सब कुछ बताती है कि उसे जो भी करना है। रघुवंशी कहती है कि तुम्हें मेरे साथ ही काम करना पड़ेगा। Ragini कहती है इससे अच्छी बात और क्या है। रघुवंशी Ragini को काम पे लगवा देती है और अच्छी खासी तनख्वाह भी देती है। और जब भी Ragini रघुवंशी को देखती तो वो रघुवंशी को मैम कह के बुलाती है। रघुवंशी को ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो एक दिन रघुवंशी Ragini को कह देती है कि अरे मुझे मैम मत बुलाओ यार, दोनों हम उम्र ही तो हैं, तुम मुझे रघुवंशी ही बुलाया करो। तो Ragini कहती है अच्छा अच्छा ठीक है, मैं अब से आपको रघुवंशी ही बुलाऊंगी। और ऐसे ही Ragini को अब काम करते हुए एक महीने बीत जाते हैं। रघुवंशी तो रोज़ Ragini को देखती है और Ragini भी देखती है, लेकिन शायद Ragini के अंदर रघुवंशी के लिए कुछ भी नहीं था। मतलब कि जब भी रघुवंशी Ragini को देखती तो रघुवंशी को कुछ महसूस होता था, लेकिन वो महसूस शायद Ragini को नहीं होता था। एक दिन की बात है जब Ragini कैंटीन में बैठी थी तो उसके पास रघुवंशी आ जाती है। Ragini रघुवंशी को देख के कहती है कि मैम आप यहाँ पे मेरे साथ बैठ के खाओगे? रघुवंशी कहती है अरे कितनी बार बोला है मुझे मैम मत बोलो। Ragini कहती है ओ माफ़ करना। फिर रघुवंशी कहती है कि अच्छा Ragini, कभी तुमने ये सोचा कि मैंने तुम्हें मैसेज क्यों किया? इतनी जो लड़की हमेशा व्यस्त रहती हो उस लड़की ने तुम्हें मैसेज क्यों किया, ये बात तुमने कभी सोची है?
जो
Ragini कहती है कि नहीं मैंने तो ये कभी नहीं सोची। फिर रघुवंशी कहती है कि देखो Ragini, मेरे अंदर ना बहुत आत्मशक्ति है, मैं चीज़ों को छुपाना नहीं चाहती, जो मेरे दिल में होता है वही चीज़ मेरे ज़ुबान पे होती है। तो तुम्हें तो नहीं पता कि मैंने तुम्हें क्यों मैसेज किया, लेकिन मैं तुम्हें बता देती हूँ, क्योंकि इतने दिनों से मैं बस तुम्हें देख ही रही हूँ, तो मैं तुम्हें क्यों देख रही हूँ ये बात भी तुम्हें बता ही देती हूँ। तो बात यह है कि मैं तुम्हें पसंद करने लगी हूँ। तुम्हें मैसेज किया था जब तुम्हें देखा भी नहीं था तब से ही शायद, और अब तो तुम्हें देख भी लिया है, तो पता नहीं क्यों जब भी तुम्हें देखती हूँ मुझे कुछ महसूस होता है, कुछ अपना सा महसूस होता है। अब मुझे नहीं पता ये महसूस तुम्हें भी होता है या नहीं, लेकिन तुम्हें देख के मुझे बहुत कुछ महसूस होता है। और तो Ragini कहती है कि रघुवंशी क्या आप लेस्बियन हो? तो रघुवंशी कहती हाँ मैं लेस्बियन हूँ, तो क्या हो गया? Ragini कहती एक तो आप लेस्बियन हो और मुझे पसंद भी करते हो। रघुवंशी कहती हाँ मैं पसंद करती हूँ तुम्हें। ये बात सुन के Ragini कहती है कि क्या हम उधर जाके बात करें अकेले में? तो रघुवंशी कहती हाँ चलो। फिर रघुवंशी और Ragini एक कोने में जाके Ragini कहती है कि मुझे तो यकीन नहीं हो रहा कि आप जैसी लड़की मेरे से प्यार करती है। Ragini कहती है मेरे जैसी लड़की का क्या मतलब, क्या मैं दुनिया से अलग हूँ? तो Ragini कहती नहीं नहीं आप अलग नहीं हो, मतलब आप अपने पैरों पे खड़े हो, आप इतने खूबसूरत हो, अमीर भी हो, लेकिन फिर भी मुझ जैसी लड़की से प्यार किया, मुझे यकीन नहीं हो रहा। तो रघुवंशी कहती है Ragini प्यार पैसों से, उम्र से, कलर से नहीं होता, प्यार तो दिल से हो जाता है, और तुम्हें तो मैंने बिना देखे ही प्यार किया। Ragini ये सुन के बहुत खुश होती है और वो रघुवंशी को कहती है क्या मैं आपको गले लगा लूँ? रघुवंशी कहती है ये भी कोई पूछने की बात है क्या? तो Ragini रघुवंशी को गले लगा लेती है, रघुवंशी भी Ragini को गले लगाती है, दोनों एक दूसरे से बहुत देर तक गले मिले रहते हैं। Ragini कहती है कि मुझे तो यकीन नहीं हो रहा कि आप मेरे से प्यार करने लगे हो, सच बताऊं तो मैं भी एक लेस्बियन हूँ, लेकिन ये बात मैंने किसी को भी नहीं बताई, मुझे बहुत डर लगता है समाज से, दुनिया से, लोगों से, इसीलिए दिल की बात दिल में ही रखती हूँ। रघुवंशी कहती है कोई बात नहीं, मैं हूँ ना, मैं तुम्हें बताऊंगी कि दुनिया का सामना कैसे करना है। वैसे भी दुनिया से क्यों डरना, हमें हमारा पेट खुद भरना है, तो दुनिया थोड़ी हमारा पेट भरेगी, इसीलिए हमें बस अपने बारे में सोचना है। Ragini रघुवंशी की ये सब बातें सुन के बहुत खुश होती है और वो कहती है कि आपकी ये सब बातें सुन के मुझे बहुत हिम्मत मिल रही है, मुझे ऐसा लगता है कि मैं भी एक दिन अपने बारे में सबको बता दूंगी। रघुवंशी कहती हाँ ज़रूर बताना। फिर Ragini कहती कि अच्छा आपके जो ये गुलाबी होठ है ना, उनको छूने का मन करता है। Ragini कहती है छूना क्या है, सीधा किस कर लो ना। Ragini शर्मा जाती है तो रघुवंशी खुद ही Ragini के करीब आती है, उसके बालों को उसके कानों के साइड में करती है और उसके करीब आके Ragini के होठों को चूम लेती है। दोनों एक दूसरे के होठों को बहुत देर तक चूमते हैं और एक दूसरे के होठों की चाशनी को अपने अंदर समा लेते हैं। दोनों का ये पहला किस था, इसीलिए दोनों एक दूसरे से बहुत देर तक किस करते ही रहते हैं। किस करने के बाद दोनों को थोड़ी थोड़ी शर्म आ रही थी, लेकिन रघुवंशी Ragini के शर्म निकालते और वो कहती है कि तुमसे प्यार किया है पागल, शर्माना क्या, अब तो ये रोज़ का होगा।
Ragini रघुवंशी की ये बात सुन के शर्मा जाती है और रघुवंशी भी अंदर से शर्मा रही थी लेकिन वो दिखा नहीं रही थी। तो अब Ragini चली जाती है और ऐसे ही अब इन दोनों को मिलते जुलते एक दूसरे को चूमते एक महीने हो चुके थे, मतलब कि दोनों का रिलेशन को एक महीने हो चुके थे। एक दिन की बात है जब रघुवंशी अपने कारोबार को बंद करके घर आती है तो उसके चेहरे पे जो ग्लो था, उसके चेहरे पे जो खुशी थी, मुस्कुराहट थी, उसकी खुशी को उसकी मम्मी देखते हुए कहती क्या बात है, मेरी बेटी आजकल बहुत खुश रहने लगी है, इस खुशी का राज अपनी माँ को नहीं बताओगी। अपनी मम्मी की ये बात सुन के रघुवंशी हंसती है और वो कहती है माँ आपसे आज तक ना कुछ छुपाया है ना छुपाऊंगी, चलो मैं बता ही देती हूँ, मुझे मेरी हमसफ़र मिल गई है। ये सुन के रघुवंशी से ज़्यादा तो रघुवंशी की माँ खुश होती है। वो अपनी बेटी को गले लगा लेती है और वो कहती है सच? रघुवंशी कहती है हाँ माँ सच, वो लड़की भी बिल्कुल मेरी ही तरह है, उसका भी दिल बहुत साफ़ है, नीयत साफ़ है और वो भी दिल की बहुत अच्छी है, मेरे साथ लॉयल है वो और जैसी मुझे चाहिए थे बिल्कुल वैसे ही है वो। तो रघुवंशी की माँ कहती है अच्छा तो हम भी मिलना चाहेंगे तुम्हारे हमसफ़र से, क्या हमें नहीं मिलाओगी? रघुवंशी कहती हाँ माँ क्यों नहीं, मैं कल ही उसे खाने पे बुलाती हूँ। तो रघुवंशी की माँ भी खुश हो जाती है और वो कहती ठीक है कल का इंतज़ार रहेगा। रघुवंशी अपने कमरे में जाती है और वो तुरंत Ragini को कॉल करती है। तो Ragini कहती है कि और कहाँ हो रघुवंशी? तो रघुवंशी कहती है मैं तो कमरे में हूँ, कल तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ है। तो Ragini कहती है अरे वाह मुझे सरप्राइज़ बहुत पसंद है, चलो बताओ क्या है। तो रघुवंशी कहती है अरे बता दिया तो सरप्राइज़ नहीं रहेगा ना, कल होगा तुम्हारा जो भी होगा। तो Ragini कहती है मुझे कल का इंतज़ार रहेगा। रघुवंशी कहती है मुझे भी। फिर अगली सुबह रघुवंशी तैयार होती है और उछलते कूदते नाचते गाते हुए नीचे जाती है, अपनी मम्मी को गले लगा लेती है और वो कहती है माँ आप तैयार हो ना उससे मिलने के लिए? रघुवंशी की माँ कहती है हाँ बेटा मैं बहुत तैयार हूँ, जा जल्दी लेके आ उसको। रघुवंशी कहती है हाँ माँ, बस यूँ गई और यूँ आई। और रघुवंशी अपनी गाड़ी स्टार्ट करती है और वो Ragini के पास जाती है। जब वो Ragini के पास जाती है, Ragini रघुवंशी को देख के उसे गले लगा लेती है और रघुवंशी भी Ragini को देख के गले लगाती है और Ragini कहती है कि कल तो तुम कुछ कह रही थी सरप्राइज। तो रघुवंशी कहती कार में बैठो फिर बताऊंगी। तो Ragini कार में बैठ जाती है और फिर रघुवंशी कहती है कि तुम्हें पता है मैं तुम्हें कहाँ लेके जा रही हूँ? Ragini कहती है नहीं पता, बताओ ना। तो रघुवंशी कहती है कि मैं तुम्हें अपनी मम्मी से मिलवाने के लिए ले जा रही हूँ। ये सुन के Ragini घबरा जाती है और वो कहती है क्या क्या गाड़ी रोको। तो रघुवंशी गाड़ी रोकते और वो कहती है अरे क्या हो गया? तो Ragini कहती है कि क्या तुम पागल हो गई हो, तुमने मम्मी को मेरे बारे में बता दिया? रघुवंशी कहती है हाँ मैंने बता दिया, मैं अपनी मम्मी से कुछ भी नहीं छुपाती। तो Ragini गुस्से में कहती है कि यार हम दोनों अगर रिलेशन में हैं तो इस बात का ढिंडोरा पीटने की क्या ज़रूरत है, तुम रिलेशन में हो ये बात तुम्हें पता है, मैं तुमसे प्यार करती हूँ मुझे पता है, तुम मेरे से प्यार करती हो तुम्हें पता है, तो ज़माने को बताना ज़रूरी है क्या? प्यार का तमाशा करना ज़रूरी है? रघुवंशी कहती है तुम कहना क्या चाहती हो? तो Ragini कहती है मैं बस ये कहना चाहती हूँ कि मुझे अपने बारे में किसी को भी नहीं बताना, मैंने अभी तक किसी को नहीं बताया, और अगर तुम्हारी मम्मी को पता चल चुका है मेरे बारे में, अगर उन्होंने मुझे देख लिया और उन्होंने मेरी फैमिली को बता दिया तो क्या होगा तुम्हें पता है? मेरे परिवार वाले मुझे घर से निकाल देंगे, मेरी ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी, तुमने भले ही अपनी मम्मी को बता दिया लेकिन मैंने किसी को भी नहीं बताया है, तो प्लीज़ मैं तुमसे तुम्हारी मम्मी से तो बिल्कुल नहीं मिल सकती। रघुवंशी कहती है कि यार हमने प्यार किया है, कोई चोरी थोड़ी ना की है जो छुपाएंगे। तो Ragini गुस्से में कहती है अच्छा ठीक है, जाओ जाओ तुम कोई और ढूंढ लो, जाओ उसको ढूंढो जो तुम्हारे साथ तुम्हारे प्यार का तमाशा करे, दुनिया वालों को बताए, मैं तो नहीं बता सकती, तो प्लीज़ मुझे छोड़ दो। और ये बोल के Ragini चली जाती है और वो एक बार भी पलट के रघुवंशी को नहीं देखती। रघुवंशी तो बस Ragini को ही देखती है, Ragini को रोकने की भी कोशिश करती है। रघुवंशी जब घर पहुंचती है तो उसका उतरा हुआ चेहरा देख के उसकी मम्मी कहती है क्या हुआ। रघुवंशी रोने लगती है और वो रोते रोते अपनी मम्मी को बताती है क्या वो मेरे साथ नहीं रही, उसने मेरा साथ छोड़ दिया, अब उसका मेरा रिश्ता नहीं है। ये बात सुन के रघुवंशी की मम्मी अपनी बेटी को सहानुभूति देती है, उसे संभालती है और वो कहती कोई बात नहीं बेटा, ऐसे लोग तुम्हें, वो इंसान तुझे डिज़र्व नहीं करती थी, तुझे उससे भी अच्छी मिलेगी। और रघुवंशी अपनी मम्मी की बात सुन के कमरे में जाती है और ख़ुद को बंद कर लेती है। वो 4-5 दिनों तक नीचे भी नहीं आती, बस रोती रहती है। एक दिन उसकी मम्मी उसके कमरे में जाती है और वो कहती है बेटा ऐसा कब तक चलेगा, तू तो बहुत मजबूत है ना, तू क्यों किसी के लिए ऐसी अपनी ज़िंदगी ख़राब करी, चल बाहर चलते घूमने के लिए। रघुवंशी मना करती लेकिन उसकी मम्मी फिर भी उसे बाहर लेके जाती है। रघुवंशी जब बाहर जाती है तो उसकी मम्मी अपनी बेटी को खुश करने की बहुत कोशिश करती है। उसकी मम्मी कहती है कि देख बेटा, मैं भी तो तेरे पापा के जाने के बाद खुद को संभाली ना, मैं भी तो खुश हूँ ना, और तू भी ना वैसे इंसान के लिए रो रही है जिसको तेरी कदर ही नहीं है। रघुवंशी कहती है आप ठीक कह रही हो मम्मी, मुझे वैसे इंसान के लिए नहीं रोना चाहिए। और रघुवंशी और उसकी मम्मी एक कॉफ़ी शॉप में जाते हैं। जैसे ही रघुवंशी शॉप के अंदर जाती है वो उसे सामने Ragini दिखती है और Ragini को देख के रघुवंशी अपना आपा खो देती है। तुरंत उसके पास जाती है और वो कहती है कि तुम धोखेबाज हो, तुमने मुझे धोखा दिया, तुम्हारे जैसे इंसान बस दूसरों को इस्तेमाल करना चाहते हैं। मुझे पता है कि तुमने बस जॉब पाने के लिए मेरा इस्तेमाल किया, तुम्हें कोई भी मेरे से प्यार व्यार नहीं था। रघुवंशी तो अपना पूरा आपा खो चुकी थी, वो भूल चुकी थी कि वहाँ पे और भी लोग हैं और वहाँ पे Ragini की मम्मी भी थी। Ragini की मम्मी Ragini से पूछती ये सब क्या है, तो Ragini कहती मुझे नहीं पता ये कौन है। तो रघुवंशी की मम्मी भी सब कुछ सुन रही थी, वो समझ जाती कि यही वो लड़की जिसने मेरी बेटी को धोखा दिया। रघुवंशी की मम्मी रघुवंशी को संभालती है और उसे घर लेके आती है। रघुवंशी जब अपने कमरे में थी तो वो रो रही थी, फिर वो अपने आंसू पोंछती है और ख़ुद को आईने में देखती है और रघुवंशी कहती है क्या बन गई हूँ मैं जो इतनी मजबूत लड़की थी, मैं जो दूसरों को सलाह देती थी, आज मैं खुद ऐसी बन गई हूँ। नहीं, मैं उस इंसान के लिए कभी नहीं रोऊंगी जिसको मेरी कदर नहीं है। मुझे ज़िंदगी में और भी बहुत कुछ करना है, अब मैं उस इंसान के लिए कभी नहीं रोऊंगी। और ये बोल के रघुवंशी अपने आंसू पोंछती है और उसे फ़ोन भी आता है कि उसे कारोबार पे जाना है। तो रघुवंशी नहाने जाती है, नहा के आती है और वो कपड़े पहन लेती है, बिल्कुल अच्छे से तैयार हो जाती है। और जैसे ही वो अपने कमरे से बाहर आने वाली होती है तो उसे Ragini की आवाज़ सुनाई देती है। उसे लगता है कि Ragini आई है। वो दरवाज़ा खोल के बाहर देखती है, वो देखती है कि सच में Ragini आई है। उसे देख के रघुवंशी फिर से अपना आपा खोने लगती है। वो चिल्लाने लगती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की। तो रघुवंशी की मम्मी उसे समझाती है, वो कहती है कि बेटा Ragini कुछ कहना चाहती है तुमसे, एक बार इसकी सुन लो, फिर जो तुम चाहो वो करना। Ragini रघुवंशी के पास आती है और वो कहती है कि रघुवंशी मुझे तुमसे कुछ कहना है। रघुवंशी कहती जल्दी बोलो, मेरे पास तुम जैसे फालतू लोगों के लिए टाइम नहीं है। Ragini कहती है कि देखो रघुवंशी, मुझे पता है कि मैंने तुम्हारा बहुत दिल दुखाया है, मैं माफ़ी के काबिल तो बिल्कुल भी नहीं हूँ। रघुवंशी कहती है फिल्मी डायलॉग मेरे सामने मत मारो, जो भी कहना है जल्दी बोलो। तो रघुवंशी का हाथ Ragini पकड़ लेती है और Ragini कहती है कि मुझे पता है रघुवंशी, मैंने तुम्हारा बहुत दिल दुखाया, बहुत चोट पहुंचाई है तुमने। तुम सही कहती थी रघुवंशी, कब तक अपने बारे में लोगों को नहीं बताएंगे, कब तक हम घुट घुट के जिएंगे, एक दिन तो सच सबके सामने आ ही जाएगा। कब तक हम अपने परिवार वालों से छुपते छुपाते रहेंगे, एक दिन तो सच सामने आ ही जाएगा ना। और सच बताओ रघुवंशी, मैं जब तुमसे दूर हुई ना तो तुम्हारी बहुत याद आ रही थी, मेरा मन करता था कि मैं दौड़ के तुम्हारे पास आ जाऊं, लेकिन फिर सोचती थी कि किस मुंह से आऊं मैं तुम्हारे पास। Ragini कहती है कि मैं अपने किए पे बहुत शर्मिंदा हूँ, मुझे माफ़ कर दो, मैं माफ़ी के काबिल नहीं हूँ, लेकिन एक गलती भगवान भी माफ़ करता है, तुम नहीं करोगी क्या? पास में रघुवंशी की मम्मी भी थी, तो रघुवंशी की मम्मी आंखों से इशारा करती है कि इसे माफ़ कर दो। तो रघुवंशी Ragini के पास आती है, उसे गले लगा लेती है। जब Ragini को गले लगाती है तो Ragini समझ जाती है कि रघुवंशी ने उसे माफ़ कर दिया। रघुवंशी कहती है कि छोड़ो, जो हो गया सो हो गया, पुरानी बातें हैं, अब ये बातें दोबारा मत दोहराना। Ragini कहती नहीं, अब ये बातें मैं कभी नहीं दोहराऊंगी, मैं तुम्हें दोबारा नहीं खोना चाहती। फिर रघुवंशी कहती है कि अच्छा Ragini, तुम्हें अचानक से अकल कैसे आ गई, मतलब अचानक से तुमने कैसे सोचा कि मेरे पास आके माफ़ी मांग लूँ? तो Ragini कहती मुझे कहाँ अकल आने वाली थी, वो तो शुक्र हो तुम्हारी मम्मी का जो मेरे पास आई और मुझे उन्होंने समझाया कि मेरे बिना तुम्हारा वही हाल हो रहा है जो तुम्हारे बिना मेरा हाल हो रहा है, जैसे मैं तुम्हारे बिना नहीं रह पा रही हूँ वैसे तुम नहीं रह पा रही हो। तो जब मैंने तुम्हारी मम्मी के मुंह से तुम्हारे हालात सुने तो मेरे से रहा नहीं गया और मेरी अकल ठिकाने हो आ गई। Ragini ये भी कहती है कि मुझे समझ आ चुका है कि हम दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हैं। रघुवंशी को जब पता चलता है कि Ragini को और उसको उसकी मम्मी ने मिलाया है तो तुरंत रघुवंशी अपनी मम्मी के पास जाती है और अपनी मम्मी को गले लगा लेती है और वो कहती है कि मम्मी मैं चाहती हूँ कि हर जन्म आप ही मेरी माँ हो। रघुवंशी कहती है कि माँ आप जैसी माँ पाके मैं धन्य हो गई हूँ। रघुवंशी की माँ कहती है नहीं बेटा, तेरी जैसी बेटी पाके मैं धन्य हो गई हूँ। और रघुवंशी अपनी माँ को गले लगा लेती है, Ragini भी आके रघुवंशी को गले लगा लेती है और तीनों एक दूसरे के गले मिल जाते हैं। और ये कहानी यहीं पे ख़त्म हो जाती है। Thanks for watching guys, hope करती हूँ आपको कहानी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गई तो शेयर कर देना यार। और आपको कैसी कहानी चाहिए ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। और आप मेरे सेकंड चैनल पर भी विजिट कर सकते हो, उस पर भी मैं ऐसी ही स्टोरी अपलोड करती रहती हूँ।